Good morning student. आज हम इंटरनेशनल रिलेशंस में चर्चा करेंगे क्षेत्रीय व्यापक आर्थिक साझेदारी और भारत क्या है। हाल ही में 10 एशियान देशों और उनके 5 अन्य मुक्त व्यापार साझेदारी देश, जिसमें मुख्य रूप से ऑस्ट्रेलिया, चीन, जापान, न्यूजीलैंड तथा दक्षिण कोरिया आते हैं, उनके बीच में एक क्षेत्रीय व्यापक आर्थिक साझेदारी पर हस्ताक्षर किए गए, साइन किए गए, एक ट्रीटी पर साइन किए गए हैं। क्षेत्रीय व्यापक आर्थिक साझेदारी का मतलब होता है RCEF, यानी कि regional comprehensive economic partnership. Bharat ने 7 वर्षों तक इस समझौते की लंबी वार्ता में शामिल रहने के बाद आखिरी मौके पर इससे अलग रहने का निर्णय लिया। क्यों निर्णय लिया? क्योंकि भारत का कहना था कि इसमें कई सारी चीज़ों पर उन चिंता थी और उन पर ध्यान नहीं दिए जाने के कारण उन्होंने इससे दूर रहने का फैसला किया। हालांकि वर्तमान समय में जो ट्रेड है, वर्ल्ड ट्रेड है, वैश्विक व्यापार है, अर्थव्यवस्था में हो रहे बड़े बदलावों के बीच विश्व के सबसे बड़े व्यापारिक समझौते से अलग रहने के भारत के इस निर्णय पर कई विशेषज्ञों ने प्रश्न उठाए हैं। इस समझौते की वार्ताओं के दौरान कई मतभेदों को दूर कर लिया गया था, परंतु स्थानीय और छोटे व्यवसायियों के हितों से जुड़े मुद्दे तथा ऐसे ही कई अन्य जो मामले हैं वो भारत के लिए अभी भी आपत्ति बने हुए हैं। क्षेत्रीय व्यापक आर्थिक जो साझेदारी है, रीजनल कॉम्प्रिहेंसिव इकोनॉमिक पार्टनरशिप, आखिर है क्या? ये क्या है कि आसियान के 10 सदस्य देश हैं इसमें और 5 जो मैंने आपको पहले भी बताए हैं, ऑस्ट्रेलिया, चीन, जापान, दक्षिण कोरिया तथा न्यूजीलैंड द्वारा अपनाया गया एक मुक्त व्यापार समझौता, जिसे हम फ्री ट्रेड एग्रीमेंट कहते हैं। इस समझौते पर 15 नवंबर 2020 को साइन हुए थे। RCEP देश विश्व की 1/3 आबादी और वैश्विक GDP के 30% हिस्से, यानी कि लगभग 26 ट्रिलियन से अधिक का प्रतिनिधित्व करते हैं। RCEP की अवधारणा नवंबर 2011 में आयोजित 11वें आसियान शिखर सम्मेलन के दौरान प्रस्तुत की गई थी और नवंबर 2012 में कंबोडिया में आयोजित 12वें आसियान शिखर सम्मेलन के दौरान इस समझौते की प्रारंभिक वार्ताओं की शुरुआत हुई थी। भारत के साथ अन्य 15 सदस्यों द्वारा इस समझौते पर वर्ष 2019 में साइन किए जाने का अनुमान था, परंतु भारत द्वारा नवंबर 2019 में इस समझौते से स्वयं को अलग करने के निर्णय के बाद अब बाकी के 15 देशों द्वारा इस पर साइन किए गए हैं।
अब प्रश्न उठता है कि आखिर इतनी बात हो गई थी और फिर क्यों अलग भारत क्यों हुआ? इसका कारण है कि जैसे व्यापारिक घाटा, जो हम टेबल देख रहे हैं कि पिछले कुछ वर्षों के दौरान आसियान और एशिया के कुछ अन्य देशों के साथ मुक्त व्यापार समझौते के परिणाम स्वरूप विभिन्न देशों के साथ भारत का जो व्यापार है, द्विपक्षीय व्यापार है, वो घाटे में रहा। पहला कारण तो। दूसरा है कि केंद्रीय वित्त मंत्री के अनुसार मुक्त और वैश्वीकृत अर्थव्यवस्था के नाम पर भारत में विदेशों से सब्सिडी युक्त उत्पाद का जो आयात है वो अनुचित उत्पादन लाभ की गतिविधियों को अनुमति दे दी गई है। दूसरी बात है, एक तो व्यापारिक घाटा, तीसरी ये है कि जो स्थानीय हमारे लोकल जो प्रोड्यूसर हैं उनके हितों की रक्षा करने के लिए भारत ने इस समझौते पर साइन नहीं किए हैं। जैसे आयात शुल्क में कटौती होने से भारत के कृषि, डेयरी उत्पाद और अन्य सूक्ष्म, लघु एवं मध्यम जो उद्योग धंधे हैं, जिनको हम MSMEs जैसे अन्य संवेदनशील क्षेत्रों को क्षति हो सकती है। 2019 में भारत में डेयरी उत्पादों के आयात पर औसत लागू टैरिफ 34.8% जबकि औसत बाध्य टैरिफ 63.8% रहा है। भारत में दुग्ध उत्पादन उद्योग छोटे स्तर पर परिवारों द्वारा पाले गए पशुओं के योगदान से संचालित होता है, जबकि ऑस्ट्रेलिया और न्यूजीलैंड में औद्योगिक स्तर पर आधुनिक विधियों से दुग्ध उत्पादन किया जाता है। एक और बात यहाँ पर उठाई गई, जैसे जो अन्य जो कारण थे कि एक तो जो आयात की सीमा है, उत्पाद की उत्पत्ति का स्थान, डेटा सुरक्षा और आधार वर्ष आदि पर भी सहमति नहीं बन पाई थी। इसके कारण भी भारत इस व्यापारिक समझौते से अलग हो गया था। RCEP के तहत भारत द्वारा रूल्स ऑफ ओरिजिन को सख्त बनाने और ऑटो ट्रिगर तंत्र को मजबूत बनाने पर जोर दिया गया था। रूल्स ऑफ ओरिजिन यानी कि किसी उत्पाद की राष्ट्रीयता या राष्ट्रीय स्रोत के निर्धारण के लिए एक महत्वपूर्ण मानदंड है। कई मामलों में आयात की गई वस्तुओं पर शुल्क और प्रतिबंध का निर्धारण उसकी राष्ट्रीयता के आधार पर किया जाता है। ऑटो ट्रिगर का अर्थ होता है कि आयात शुल्क में कमी करके आयात शुल्क में कमी करके उसे पूर्ण रूप से समाप्त करने की दिशा में आयात से होने वाली जो अप्रत्याशित वृद्धि है उसको रोका जा सके, क्योंकि इससे क्या होता है कि जो सामान हम मंगवाते हैं उसमें बहुत ज़्यादा उसकी शुल्क लग जाता है। पिछले कुछ वर्षों में चीन द्वारा दक्षिण एशिया मुक्त व्यापार समझौते, साफ्टा और बांग्लादेश के ड्यूटी फ्री रूट का लाभ लेकर भारत में कपड़ों के साथ अन्य कई उत्पादों को अत्यधिक मात्रा में पहुंचाया गया। ऐसे में रूल्स ऑफ ओरिजिन और ऑटो ट्रिगर तंत्र के माध्यम से चीनी उत्पाद जो हैं उन पर रोक लगाई जा सकती है। इसके अलावा भारत में टैरिफ कटौती के लिए वर्ष 2013 की बजाय वर्ष 2019 को आधार वर्ष के रूप में स्वीकार करने की मांग की गई थी, क्योंकि वर्ष 2014 से 19 के बीच में भारत द्वारा कई उत्पादों पर आयात शुल्क में बढ़ोतरी की गई थी। साथ ही भारत द्वारा अपने बाजार को खोलने के बदले अन्य देशों को भारतीय श्रमिकों और सेवा क्षेत्र के लिए नियमों में ढील देने की बात की गई थी। जैसे कि इस समझौते में चीन के साथ तनाव के बीच एक चीनी नेतृत्व वाले समझौते में शामिल होना भारत के लिए एक नई बाधा खड़ा कर सकता था। मतलब चीनी जो उत्पाद है, जहां हमारे जो लोकल उत्पाद है उसको क्षति हो रही है लगातार, तो इसलिए ये सोचा गया कि जो चीनी उत्पाद हैं उनको कम करने के लिए हम ये इसमें हम समझौते के भागीदार नहीं बनेंगे। फिर आता है कि क्या प्रभाव पड़े, मतलब कि भाई भारत इन सब का मेंबर नहीं बना तो उसके क्या प्रभाव रहे। इससे कि RCEF से अलग होने के निर्णय के साथ भारत ने क्षेत्र के बड़े बाजारों तक अपनी जो पहुंच थी वो एक मौका खो दिया। और इस निर्णय के बाद जो इसके मेंबर थे RCEF के, भारत के द्विपक्षीय व्यापार समझौते जो के साथ में दूसरे देशों ने भी मना कर दिया था, क्योंकि ऑस्ट्रेलिया और जापान द्वारा भारत को RCEF में शामिल करने के जो कई असफल प्रयास इस बात की भी चिंता बनाते हैं कि भारत का निर्णय हिंद प्रशांत क्षेत्र में भारत, जापान, ऑस्ट्रेलिया की साझेदारी को प्रभावित कर सकता है। पड़ोसी देशों द्वारा भारत पर महत्वपूर्ण निर्णयों और योजनाओं के कार्यान्वयन में देरी का आरोप लगाया जाता रहा है। भारत द्वारा एक्ट ईस्ट नीति पर विशेष बल देने के बावजूद RCEF से बाहर रहने का निर्णय तर्कसंगत नहीं लगता है।
और इससे क्या क्या लाभ हो सकते थे वो ये है कि जैसे कोविड-19 महामारी है, अमेरिका चीन व्यापार युद्ध है, ब्रेग्जिट के कारण वैश्विक अर्थव्यवस्था में उत्पन्न हुई अनिश्चितता के बीच यह समझौता भारत को एक नई अर्थव्यवस्था को जन्म देने में सहायक सिद्ध होता। दूसरी बात है कि देश की अर्थव्यवस्था में सुधार लाने, समावेशी विकास, रोजगार के अवसरों का विकास और आपूर्ति श्रृंखला को मजबूत बनाने में भी सहायक हो सकता है। इस समझौते में शामिल अन्य देश जैसे फिलीपींस और वियतनाम भी चीन के साथ राजनीतिक विवाद के अतिरिक्त द्विपक्षीय व्यापार में व्यापारिक घाटे का सामना कर रहे हैं, परंतु इन देशों ने वर्तमान परिस्थितियों को देखते हुए इस समझौते में बने रहने का निर्णय लिया है। और भारत अगर शुरुआत से ही इसमें शामिल हो जाता RCEP में, तो वह अपने निर्णयों से इस ग्रुप को प्रभावित कर सकता था और उनमें संशोधन हेतु आवश्यक हस्तक्षेप कर सकता था। अब ये है कि ये तो हमने देख लिया कि भाई इससे क्या वो हो सकता था, आगे अपन इसमें क्या स्टेप भारत ले सकता है। अलग रहना है तो आने वाले दिनों में भी RCEP द्वारा भारत की चिंताओं को दूर नहीं किया जाता है। यदि भारत इसमें शामिल नहीं होता है तो भारत को एशिया के प्रमुख देशों के साथ मजबूत द्विपक्षीय व्यापारिक समझौते पर कार्य करना होगा, जिससे RCEP से अलग रहने के कारण होने वाले किसी भी व्यावसायिक नुकसान से बचा जा सके। दूसरी बात है, भारत को मुक्त व्यापार समझौते में शामिल देशों के साथ व्यापार घाटे को शीघ्र ही कम करने के लिए निर्यात बढ़ाने पर विशेष जोर देना होगा। इन देशों के अधिकारियों और आर्थिक क्षेत्र प्रतिनिधियों के साथ चर्चा के माध्यम से टैरिफ, गुणवत्ता या अन्य समस्याओं का समाधान किया जाना चाहिए। भारत को अपने निर्यात में विविधता पर भी विशेष जोर देना होगा। साथ ही विश्व के उन उभरते बाजारों में भी निर्यात को बढ़ाने पर ध्यान दिया जाना चाहिए जहां भारतीय उत्पादों की पहुंच अभी भी सीमित है। भारत द्वारा यूरोपीय संघ और अमेरिका के साथ अपने व्यापारिक समझौतों को मजबूत करने के साथ बिम्स्टेक जैसे समूह के माध्यम से क्षेत्रीय अर्थव्यवस्थाओं के साथ आपूर्ति श्रृंखला को मजबूत करने का प्रयास किया जाना चाहिए। RCEP में शामिल होने की स्थिति में कि भारत की सदस्यता का विकल्प खुला रखा गया है। यदि भारत भविष्य में भी कोई निर्णय लेता है, इसमें शामिल होना चाहता है, तो उसे अन्य सदस्यों के समक्ष अपना पक्ष रखना होगा और भारत को अपनी अर्थव्यवस्था में जुड़े बड़े सुधार करने होंगे जिससे उसे अधिकतम लाभ प्राप्त हो सके। कई व्यापारिक आर्थिक सुधारों को लागू किया गया है, जैसे भारत द्वारा, जैसे व्यापार सुगमता सूचकांक है, वैश्विक प्रतिस्पर्धात्मक सूचकांक है, वह एक आत्मनिर्भर भारत की ओर बढ़ रहा है। यदि भारत के आधार और प्रतिस्पर्धी क्षमता को प्रभावी ढंग से मजबूत करते हैं तो भारत RCEP में शामिल होकर अपने विकास की दर को कई गुना बढ़ा सकता है। निष्कर्ष तौर पे ये कहा जा सकता है कि भारत में वैश्विक अर्थव्यवस्था में आई गिरावट के बीच RCEP इस चुनौती से बाहर निकलने का एक मजबूत विकल्प प्रदान करता है। हालांकि वर्तमान परिस्थितियों में चीन, ऑस्ट्रेलिया, न्यूजीलैंड आदि देशों के बड़े उत्पादकों को भारतीय बाजार में पहुंच की खुली छूट देना कुछ स्थानीय उद्योगों के लिए बड़ी चुनौती का कारण बन सकता है। परंतु 21वीं सदी के वैश्वीकरण के इस दौर में अंतर्राष्ट्रीय प्रतिस्पर्धा में शामिल होने के लिए इस संरक्षणवादी नीति को लंबे समय तक नहीं बनाए रखा जा सकता है और सरकार को स्थानीय आपूर्ति श्रृंखला को मजबूत करते हुए विकास के संभावित क्षेत्रों की पहचान कर लक्षित योजनाओं, निवेश नीति में सुधार आदि के माध्यम से अर्थव्यवस्था को मजबूती प्रदान करने पर ध्यान देना होगा। आशा है वीडियो आपको पसंद आया होगा। धन्यवाद।